हेलो फ्रेंड्स पैड़दर एमपीश यूट्व चैनल में आपको स्वागत हैं दिल्ली संतनतकाल के जो प्रमुक शाशक हुए हैं किस तरह से कौन-कौन शे वइंश हुए हैं गुलाम वइंश, खिलजी वइंश, तुगलग वइंश, सेयद वइंश और लोदी वइंश सबसे ज़्यादा शाशक हुए हैं गुलाम वइंश में हुए हैं उसके बाद खिलजी वइंश, तुगलग वइंश, किस तरह से शाशक हैं उनके बारे में चर्चा करेंगें कुतुबुद्धिन एवग, देखिए बहुत सारे फ्रेंट्स, मित्रों को पैंडम दिखे थे कौन सा शाशक इसके बाद आया, किसने सकाल उसने शाशन किया, तो आप यहां से कंटिन्यू अच्छे से कंप्लिट कर सकते हैं देखिए खुतुबुद्धिन एवग, 1206 से 1210 सी स्वीत अगे रहा हैं आराम शा, 1210, इल्टोतमिष, 1210 से 1236 रुकुबद्धिन फिरोश्या, 1236 इस तरह से जो शाशक रहे हैं यह देगिए किस तरह से कौन से शाशक रहा हैं, क्योशक कारिकाल रहा हैं रजिया सुल्तान 1236 से 1240 मुई जुद्दिन बहराम शा 1240 से 1242 अलाउद्दिन मसुष्षा 1242 से 1246 नसुरुद्दिन महुम्मद 1246 से 1264 गया सुद्दिन बल्बन 1264 से 1267 महुद्दिन के कुबाद 1267 से 1290 इसके बाद क्यों मर्स होता है जो 1292 यह अंतिम शाशक होता है इसके बाद बात करते हैं खिलजी वनिश के बारे में जलाउद्दिन फिरोच खिलजी 1290 से 1260 तक यह शाशन करता है इसके बाद राजगड़ती पर अलाउद्दिन खिलजी बैठता है बारासुचन्यों से 1316 शियाबुद्दिन उमर 1316 में 35 दिन के लिए शाशक बनता है कुतुबुद्दिन मुबारक शाखिल जी 1316 से 1320 नसुरुद्दिन खुसरोख खां 1320 तुगलग वन्ष के बारे में चर्चा करते इसमें 9 शाशक वोई है गया सुद्दिन तुगलग शाख प्रथम तेरासो बिस से तेरासो पत्चीस मौंबद बिन तुगलग तेरासो पत्चीस से तेरासो इकावन फिरो शाह तुगलक, 1391 से 1381, गया सुट दिन तुगलक शांस, त्विती है ये, 1381 से 1390, अबुबाकर शाह, 1390 से 1390, नसुरुद्दिन महमश्यात रती है, 1390 से 1344, अलाउद दिन सिकंदर शाह प्रथम, जन्यु मार्ट च में हुआ है 1344 तक, इसके बाद दो सतंद शाशक जो हुए, नसुरुद्दिन महसु, नुसरुद्दिन शाह, 1344 से 1381, और नसुरुद्दिन महमश्या, 1344 से 1413, ये दिल्ली में, इसके बाद बात करते हैंगे, सही अद्वईश के बारे में इसमें 4 शाशक हुए, खिजरखा, 1414 से 1421, मुबारक शाह, 1421 से 1434, महमद शाह, 1434 से 1443, अलाउद दिन आलम शाह, 1443 से 1451, ये शाशक हुए, सही अद्वईश में, एक मात्र जो महिला शाशक रही है, वह रही है, रजिया सुल्तान, कि रजिया सुल्तान महिला शाशक रही है, ये देखेंगे, पुछ फेक्ट हैं, अससे पहले अपन बात कर ले थे हैं, लोधी वनिश के बारे में, इसमें 3 शाशक हुए है, लोधी वनिश में 3 शाशक जो वह देखिए, बहलो लोधी, 1451 से 14 सिकंदर लोधी, 1490 से 1517, और इब्राहेम लोधी, 1517 से 1526, ये लोधी वनिश में 3 शाशक हुए है, देखिए, गुलाम वर्ष, 1206 से 1290, चोरियां सी 7 वर्ष तक, खिलजी वनिश, 1290 से 1320, तीस वर्ष, तुगलक, 1320 से 1413, 94 वर्ष, सयद वर्ष, 1414 से 1451, से 30 वर्ष, और लोधी वर्ष, 1451 से 1526, विचत्तर वर्ष, इस तरसे इनका शाशन काल रहा है, अगर बात करते हैं, एक मुनात्र महिला शाशक, रजिया सुल्तान, सरवादिक व्रद सुल्तान, जलावत दिन फिरोज खेलजी, सरवादिक सम 95 वर्ष, बहलोल लोधी का 38 वर्ष, दिल्ली सल्तनत का अंतिम सुल्तान, इब्राहिम लोधी, इस तरसे अगर आप याद करेंगे इनको, तो आपके फिक्स जल्दी से कमडिट होंगे, किस तरस कोन से शाशक हुआ है, कोन से शाशक का कारिकाल रहा है, वो कितने समय का उनका कारिकाल रहा है, इस तरस अगर आप याद करें, तो आपके जल्दी से कमडिट हो जाएंगे फेक्ट, और विडियो को आप कमेंड कीजिए, लाइक कीजिए, सुस्क्राइब कीजिए, जय हिन, जय भारत, बंदे, मातरम